Hello dear students, welcome back to our channel all about NCERT. I hope that you are watching our videos and like it also. So dear student, हम लोग आपके लिए रोज़ अच्छे अच्छे वीडियोस लाते हैं तो आपको क्या करना है, आपको हमारे वीडियोस को सब्सक्राइब करना है, पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर अगर आप चैनल में नए हैं तब सब्सक्राइब करना है, अगर पुराने हैं तो करे ही होंगे उन लोगों ने सब्सक्राइब। आज ही मैंने चेक करा, आप में से एटी सिक्स हंड्रेड परसेंट जो लोग बच्चे हो वो हमें देखते हैं, लेकिन इसमें से सिर्फ ए, कुछ पाँच दस परसेंट बच्चों ने ही हमें सब्सक्राइब कर रखा है। आप बाकी के सब एटी सिक्स परसेंट बच्चों ने हमें सब्सक्राइब नहीं करा है। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं करा है तो आज ही सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम लोगों को इससे मोटिवेशन मिलती है। तो डियर स्टूडेंट्स, और अगर आपने लाइक और कमेंट नहीं करते हैं तो वो भी करना आज से आप शुरू कर दीजिए। जैसे कि हमने हमारा fourth chapter combustion and flame पूरा कंप्लीट कर लिया है, तो आज हम लोग आ गए हमारे एक नए चैप्टर के साथ जो कि है conservation of plants and animals. तो यहाँ पे देखो क्या दिया है, we saw in class We saw in class 7 that Paheli and Boojho had visited the forest along with the Professor Ahmed and Tibu. They were eager to share their experiences with their classmates. वो बहुत ही खुश थे अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर, करने के लिए अपने क्लासमेट के साथ। Other children in the class are also eager to share their experiences as some of them had visited Bharatpuri Sanctuary, Bharatpur Sanctuary, some other had heard about Kaziranga National Park, Lok Chau Wildlife Sanctuary, Great Nicobar Biosphere Reserve, Tiger Reserve, etcetera. तो क्लास सेवन में हमने देखा था कि जो पहेली और बूजो थे वो फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ वाले चैप्टर में कहाँ गए थे? प्रोफेसर अहमद के साथ गए थे। कहाँ? अच्छी अच्छी जगह गए थे, फॉरेस्ट गए थे। हाँ, तो वहाँ पे गए थे, तो वहाँ उन्होंने हमें बहुत सारी चीज़ें बताई थी फॉरेस्ट के बारे में। तो अब वो जो है अपने स्कूल में अपने क्लासमेट के साथ वाली सारी चीज़ों को शेयर करना चाहते हैं और उनके क्लासमेट भी उनके साथ बहुत सारी चीज़ें शेयर करना चाहते हैं। तो उनके जो कोई कोई क्लासमेट है वो कहाँ कहाँ गए होंगे, कोई की भरतपुर सेंचुरी गए होंगे, कोई काजीरंगा नेशनल पार्क गए होंगे, कोई लॉक चौ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी गए होंगे, कोई ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व में गए होंगे, कोई टाइगर रिजर्व में गए होंगे, etcetera. What kind of purpose of making national park and wildlife wildlife sanctuary and biosphere reserve? पहली पूछती है कि भाई इन सब चीज़ों को बनाने का मतलब क्या है, क्यों ये सब चीज़ें बनती हैं। डिफॉरेस्टेशन एंड इट्स कॉजेज, फटाफट डिफॉरेस्टेशन और उसकी कॉजेज़ के बारे में पढ़ते हैं, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। A great variety of plants and animal exist on earth. They are essential for well-being and survival of mankind. Today, to major threat to survival of these organisms is deforestation.
आपको तो पता ही कि हमारी अर्थ है, उसमें बहुत सारी वैरायटी के प्लांट्स और एनिमल एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा एसेंशियल क्या है इन सब के लिए कि ये हमारा जो मैनकाइंड है, इनका बहुत ही अच्छे से ध्यान रखते हैं। और आज तक अगर कोई इंसान ज़िंदा है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इन चीज़ों की वजह से ही ज़िंदा है, क्योंकि अगर प्लांट और एनिमल नहीं होते आज तक ह्यूमंस ज़िंदा नहीं होते, बिकॉज दे आर, इसलिए हम लोग ज़िंदा हैं। अब देखो, लेकिन अगर, अगर आज सबसे ज़्यादा ट्रीट किसी चीज़ की है तो वो है deforestation. We know that deforestation means clearing of forest using that land for other purposes. आपको तो पता ही होगा कि डिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या होता है, वो लैंड को कटिंग कर देना, वहाँ जितने भी ट्रीज़ हैं, और उसको किस चीज़ के लिए यूज़ करना, कोई और पर्पसेस के लिए। यहाँ पे क्या लिखा है, we clearing of forest and using that land for other purpose. Trees in the forest are cut for some purposes mention below. Trees क्यों कट किए जाते हैं फॉरेस्ट में, उसके कुछ पर्पस आपको यहाँ पे नीचे दिए हैं। Procuring the land for cultivation, जैसे कि लैंड में खेती वेती करने के लिए भी फॉरेस्ट कट किए जाते हैं। हम हाउस बनाने के लिए और बिल्डिंग्स बनाने के लिए भी क्लियर करते हैं लैंड को। मेकिंग फर्नीचर, ताकि वुड और ये सारी चीज़ें बना सकें, इसके लिए भी। अब क्या लिखा है देखो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे some natural causes of deforestation and forest trees, forest trees, fires are and severe drought. तो जो हमारा ये डिफॉरेस्टेशन होता है, इसकी वजह से हमारा फॉरेस्ट फायर लग जाती है, यानी कि पेड़ों पौधों में अचानक आग जो लगती है उसको हम फॉरेस्ट फायर कहते हैं। और साथ ही साथ इन्हीं चीज़ों की वजह से क्या होता है, सेवरल ड्रॉट्स यानी कि सूखापन भी हो जाता है। अब देखो क्या लिखा है एक्टिविटी 5.5 में, add more causes of deforestation your in your to your list and classify them into natural and man-made. Deforestation के कुछ कॉजेज अपनी लिस्ट में लिखो और फिर उन्हें नेचुरल और मैन मेड में क्लासीफाई करो। कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ डिफॉरेस्टेशन। Paheli and Boojho, Boojho recalled the consequence of deforestation. They remembered that the deforestation increased the temperature and pollution level on the earth. उनको पता था कि जो डिफॉरेस्टेशन है वो क्या बढ़ाता है, पॉल्यूशन भी बढ़ाता है साथ ही साथ और टेम्परेचर भी बढ़ाता है। It increases the level of carbon dioxide in the atmosphere. आपके ट्रीज कम होंगे तो वो कार्बन डाइऑक्साइड को कम लेंगे और साथ ही साथ आपके ऑक्सीजन को भी कम रिलीज करेंगे एज अ बाय प्रोडक्ट। उसके बाद से ground water level also get lower. Ground water level आपको तो पता ही होगा, हैंड पंप से जो हम निकालते हैं वो ग्राउंड वाटर ही होता है, नीचे से खिसक के आता है, तो ग्राउंड वाटर लेवल भी जो होता है वो घट जाता है। अब क्या है, we they know that deforestation disturb the balance of nature. Deforestation क्या करता है, जो नेचर का बैलेंस होता है उसको भी ख़राब कर देता है। अब क्या लिखा है, they were told by professor Ahmed that the cutting of trees, if the country cutting of trees continue, rainfall and fertility of soil will decrease. अगर ऐसे ही कटिंग ऑफ ट्रीज कंटिन्यू होते गई तो जो हमारी रेनफॉल है और फर्टिलिटी है सॉइल की, जो सॉइल इतना अच्छे टेक्सचर का होता है, ये सब नहीं रहेगा, ये ख़राब हो जाएगा। How does deforestation reduce rainfall on the one hand and lead to floods on other. एक तरफ से डिफॉरेस्टेशन रेनफॉल रिड्यूस कर दे रही है, दूसरे ही हाथ में रेनफॉल, दूसरे हाथ में डिफॉरेस्टेशन क्या कर रहा है, फ्लड को लीड कर रहा है, यानी कि फ्लड हो रहे हैं। ऐसा क्यों? डियर स्टूडेंट्स, आपको तो पता ही होगा कि जब पेड़ पौधे होते हैं तो क्या होता है, जब पेड़ पौधे होते हैं ना तो जो आपके पौधे होते हैं वो क्या करते हैं, जब भी उनमें रेन वाटर गिरता है तो वो क्या कहते हैं, उसको एब्जॉर्व करते हैं। फिर ट्रांसपीरेशन जो होती है आपकी एक प्रोसेस होती है, वो भी कैरी आउट होती है आपके प्लांट्स से, है ना। और उसके बाद फिर फ्लड कैसे आ जाएँगे, जो आपके ट्रीज़ होते हैं जब रेनफॉल होता है तो वो डायरेक्ट रेन को ज़मीन में गिरने से रोकते हैं ताकि सॉइल इरोजन ना हो, बाकी चीज़ें ना हो, तो इससे फ्लड नहीं आती है। लेकिन अगर वहीं पे हमारे ट्रीज़ बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं तो आपकी जो रेनफॉल होगी वो डायरेक्ट नीचे जाएगी और उससे क्या होगा, आपका सॉइल इरोजन भी होगा और साथ ही साथ फ्लड भी आएगा। Moreover, there will be increased chances of natural calamities such as floods and droughts. ये तो आपको पता ही है। Recall that plant need carbon dioxide for photosynthesis. Fewer trees will mean that less carbon dioxide will be used up, resulting in its increased amount of in atmosphere. अगर बहुत ही कम ट्रीज होंगे, अच्छा ठीक है स्टूडेंट, आपको तो ये पता ही होगा कि जो हमारे ट्रीज होते हैं वो अपना खाना बनाने के लिए क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। तो वैसे ही क्या होगा, अगर वहाँ बहुत कम ट्रीज़ होंगे तो जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड होगी वो ट्रीज़ नहीं लेंगे, मतलब बहुत कम अमाउंट में लेंगे, और उससे क्या होगा, जो कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल होगा वो बढ़ते रहेगा, है ना। अब देखो, this will lead to global warming as carbon dioxide traps the heat rays reflected by the earth, it increase the, क्या लिखा है डियर स्टूडेंट, कि जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है ना वो होती है green house gas. Green house gas का काम क्या होता है, यूजुअली क्या होता है ना, अर्थ में हीट पड़ती है और वो रिफ्लेक्ट होकर वापस चले जाती है। लेकिन जब ये ग्रीन हाउस गैस जैसे carbon dioxide, methane, carbon monoxide, ये सब जब गैसेस आने लग जाती है तो क्या होता है हमारा एटमॉस्फेयर में ये सब एक लेयर बना लेती है हमारे एटमॉस्फेयर के ऊपर। और इसके बाद जब हीट की सनलाइट जब पड़ती है तो वो रिफ्लेक्ट तो होती है, लेकिन वो जो ग्रीन हाउस गैस होती है वो उसे ट्रैप कर लेती है और वापस उन सब सनलाइट को अर्थ में भेजती है, जिससे अर्थ जो है वो गर्म हो जाती है और हमें टेम्परेचर और जो ग्लेशियर होते हैं वो मेल्ट करने लग जाते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, The increase in temperature on the earth disturb the water cycle and may reduce rainfall. This could cause drought. और रिड्यूस रेनफॉल क्या करेगा? जो हमारी वाटर साइकिल है उसको डिस्टर्ब कर देगा और साथ ही साथ ड्रॉट भी होने लग जाएँगे। अब देखो क्या लिखा है, deforestation is the major cause which lead to change in soil properties. ठीक है, डिफॉरेस्टेशन हमारा जो सॉइल की प्रॉपर्टीज़ होती है, टेक्सचर, न्यूट्रिएंट्स, इन सबको भी अफेक्ट करता है। कैसे पढ़ते हैं? Physical properties of soil get affected by plantation and vegetation. Physical properties जो होती हैं प्लांटेशन और वेजिटेशन, जो न्यूट्रिएंट्स लगातार यूज़ हो रहे हैं तो न्यूट्रिएंट्स तो ख़त्म हो गए। अब देखो, fever tree resulted more soil erosion. Direct rain water जाएगा नीचे ज़मीन में तो क्या होगा, सॉइल इरोजन होगा। उसके बाद फिर removal of top layer of soil exposes the lower hard rocky layers. अगर टॉप लेयर जो न्यूट्रिशियस लेयर होती है वही हट जाएगी तो क्या होगा, रॉकी लेयर्स ही हमारी रहेंगी ज़मीन में। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो जैसे ही हमारी जो टॉप लेयर हटेगी तो क्या होगा, हमारा जो सॉइल होगा बहुत ही रॉकी टाइप का बन जाएगा, उसमें कोई चीज़ उगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। Soil has less humus and less fertile. हमारे सॉइल के पास बहुत ही कम ह्यूमस हो जाएगा और वो बहुत ही कम फर्टाइल होगा। Gradually the fertile land get unconverted into desert. और फिर धीरे धीरे जो हमारा फर्टाइल लैंड होता है, जो अच्छा लैंड होता है, वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, हमारा डेजर्ट्स में। उसके बाद this is called de desertification, और इसको हम डीसर्टिफिकेशन कहते हैं। डिजर्टिफिकेशन भी आप कह सकते हैं, डीसर्टिफिकेशन भी कह सकते हैं, दोनों का प्रोनाउंसिएशन अच्छा ही है। ठीक है, ठीक है। तो डिफॉरेस्टेशन और डीसर्टि डेजर्टिफिकेशन में बहुत ज़्यादा अंतर है। डेजर्टिफिकेशन यानी कि जब आपका ग्रेजुअली जो फर्टाइल लैंड होता है वो डेजर्ट्स में कन्वर्ट हो जाता है तो हम उसे डेजर्टिफिकेशन कहते हैं। Deforestation also leads to the decrease in water holding capacity of soil. Deforestation और किसमें इंक्रीज़ करता है, जो हमारी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है उसको हमें डिक्रीज़ कर देता है। यानी कि पहले तो सॉइल जो था हमारा वाटर अच्छी तरह होल्ड कर रहा था, लेकिन अब जो हमारा सॉइल है वो वाटर अच्छी तरह होल्ड नहीं कर पा रहा है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, the movement of water from the soil surface to the ground into the ground infiltration rate. और जो हमारा इन्फिल्ट्रेशन रेट होता है, जितना पानी ग्राउंड में जा पाता है वो भी बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ हो जाता है। अब देखो, सो there are flood, और इसी की वजह से फ्लड भी होता है क्योंकि वाटर आपका अंदर सॉइल में अच्छी तरह घुस नहीं रहे तो वो वहीं रह गया ग्राउंड के ऊपर, तो इससे हमारे जो फ्लड होने के चांसेस होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या लिख रखा है, the other properties of soil like nutrient content, texture etcetera also change because of deforestation. क्योंकि डिफॉरेस्टेशन है तो जो सॉइल का टेक्सचर होता है, उसका एरेशन पावर होती है, वो सभी के सब ख़त्म हो जाते हैं। अब देखो, we have studied in class seven that that we get many products from forest. आपको तो पता है कि हमें फॉरेस्ट से कितने सारे प्रोडक्ट्स मिलते हैं। आपको उन सब प्रोडक्ट्स की लिस्ट बनानी है और मेरे को कमेंट में भेजना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या लिख रखा है, activity 5.2, animal life is also affected by the deforestation. How? List the point by de by deforestation, how list the point and discuss them in your class. तो ये भी आपको मेरे को कमेंट बॉक्स में भेजना है कि एनिमल लाइफ कैसे डिफॉरेस्टेशन से इफेक्ट होती है। डियर स्टूडेंट, बहुत ही सिंपल सा आंसर है, मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना आप। फिर है conservation of forest and wild life. Having become aware of effects of deforestation, जैसे कि आपको इतने सारे इफेक्ट मिल गए हैं डिफॉरेस्टेशन के, तो पहली एंड बूजो आप वरी, पहली और बूजो बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गई भाई इतने सारे इफेक्ट होते हैं, अब हम क्या करें क्या करें क्या करें। तो क्या कहें, वो प्रोफेसर अहमद के पास गए फिर से पूछने के लिए कि हम लोग कैसे फॉरेस्ट ऑफ वाइल्ड लाइफ को सेव कर सकते हैं। Biosphere is the part of earth which, which living organisms exist in or support life. Biological diversity or biodiversity refers to the variety of organisms existing on Earth, their interrelationships and relationship with the environment. Professor Ahmed organizes a visit to the Biosphere Reserve for Paheli and Buzo and their classmates. He selects a place named Pachmarhi Biosphere Reserve. He knows that the plant and animal found here are similar to those of upper Himalayan peaks, to those of belonging to lower Western Ghats. तो वो उसने वो अहमद, जो प्रोफेसर अहमद थे, वो पहली और बूजो को कहाँ ले गए? पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में वो ले गए, क्योंकि उनको पता था वहाँ के जो एनिमल्स और प्लांट्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा सिमिलर होते हैं जो हिमालयन पीक्स वाले हैं और साथ ही साथ Western Ghats. Professor Ahmed believes <coughs> sorry Professor Ahmed believes that the biodiversity found here is a unique. Professor Ahmed ये सोचते हैं कि जो बायोडाइवर्सिटी यहाँ पे आपको पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में मिलेगी वो कहीं और जगह आपको नहीं मिलेगी। He request Madhava Madhava ji a forest employee. तो वहाँ पे माधवा जी थे एक जो फॉरेस्ट एम्प्लॉय थे, जो फॉरेस्ट की देखभाल वगैरह करते थे। तो उन्होंने उनको बुला बुलाया, उनसे बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट से कहा कि आप चिल्ड्रंस को गाइड करिए कि आपके फॉरेस्ट में क्या-क्या चीज़ें हैं। ये तो एकदम कहानी जैसी है क्योंकि अभी कॉन्सेप्ट मेन आपका आया नहीं है, लेकिन फिर भी NCERT हमेशा कहानी देता है, तो इसलिए हम भी आपके लिए कहानी पढ़ दे रहे हैं। ठीक है डियर स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देखो, क्या क्या लिखा है? He explain that preserving area of such biological importance make them a part of our national heritage. यानी कि ये जो बायोस्फीयर रिजर्व्स वगैरह होते हैं, इतने सारी हमारे यूनिक कल्चर की वजह से जो हमारा नेशनल है वो हेरिटेज एक तरीके से आ जाती है। अब देखो, Madhava ji explain to children that apart from our personal efforts of the society, government agencies also take care of forest and animals. हम तो फॉरेस्ट और एनिमल्स की केयर करनी ही करनी चाहिए, साथ ही साथ गवर्नमेंट की एजेंसीज भी हैं जो ग-, इन सब चीज़ों की केयर करती है। और government lays down the rules, methods and policies to protect and conserve them. जो गवर्नमेंट है वो क्या क्या रूल्स और मेथड जो हैं बहुत सारे, अ, क्या कहते हैं यहाँ पे, उम, लाती है, जिससे कि हम लोग अपने फॉरेस्ट जो है सेव कर सकते हैं। ठीक है, wild life sanctuaries, national park, biosphere reserve etcetera are protected areas for conservation of plants and animal present in the area. जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, नेशनल पार्क्स हैं, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसके कंजर्वेशन के लिए, प्लांट्स और एनिमल के कंजर्वेशन के लिए जो उस एरिया में प्रेजेंट है। डियर स्टूडेंट्स, कल हम कंटिन्यू करेंगे ये येलो बॉक्स से और साथ ही साथ हम लोग पढ़ेंगे बायोस्फीयर रिजर्व। अगर डियर स्टूडेंट आपको हमारे छोटे से वीडियो से कोई भी हेल्प मिली हो तो आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको ऐसे ही साइंस के मज़ेदार वीडियो मिलते रहें और आप एडुकेशन से रुके ना और आपकी एडुकेशन हमेशा चलती रहे। आपको क्या करना है, जो जो क्वेश्चन मैंने आपको पूछे हैं वो आपको कमेंट बॉक्स में सिर्फ लिखना है और साथ ही साथ आपको कमेंट बॉक्स में ये भी बताना है कि मैंने आपको कैसा पढ़ाया, क्या आपको मेरी टीचिंग अच्छी लगी। तो thank you dear student for watching the video. I hope that you like it and enjoy it.